Jaan Bujh Kar Part 2 आगे की कहानी में हम देखते हैं कि शंकर अपने दुकान पर बैठा हुआ था। तभी पेपर में शंकर को एक न्यूज़ दिखती है जिसमें लिखा था, एक ऐसा पति जो अपनी पत्नी के संभोग के सुख के लिए उठाया जानबूझकर एक अनोखा कदम। खबर पढ़कर शंकर के दिमाग में एक आइडिया आता है। वो अपनी पत्नी को लेकर भी कुछ वैसे ही स्थिति से गुजर रहा था जहां पर वह बिंदिया को पति वाला प्यार नहीं दे पा रहा था। अब वह झटपट घर पहुंचता है जहां पर वह बिंदिया को पेपर में लिखा खबर सुनाता है, जिसे सुनकर बिंदिया भी दंग रह जाती है और वह सोचने लग जाती है कि ऐसा भी कुछ होता है। अगले सीन में हम देखते हैं कि शंकर दुकान की सामान के लिए मार्केट जाता है जहां पर वह बिंदिया को दुकान पर रख देता है। अब बिंदिया दुकान पर रखी पेपर पर लिखा वही वाला न्यूज पढ़ रही थी। तभी शादी वाला लड़का वहां आता है और लड़का बिंदिया को देखते ही उस पर मर मिटता है, क्योंकि बिंदिया है ही इतनी हॉट। अब लड़का बिंदिया से हेलो कहता है। बिंदिया उसके तरफ देखती है जहां वो समझ जाती है कि वही लड़का है जो शहर से आया है। अब बिंदिया लड़के के बारे में सोच रही होती है कि शहर वाले लड़के के साथ संभोग करने में मजा आएगा क्योंकि वह दिखता भी अच्छा है। तभी शंकर भी वहां आ जाता है। अब शंकर बिंदिया से जानबूझकर सीन के बारे में कहता है कि मैं तुम्हारी खुशी के लिए कुछ भी कर सकता हूँ, पर बिंदिया किसी गैर मर्द के साथ कुछ भी करने से इनकार करती है। शंकर कहता है ये तो तुम्हारी खुशी के लिए है, वैसे हमारा प्यार कभी कम नहीं होगा। अब बिंदिया लड़के को लेकर इमेजिन करता है जहां पर वह लड़के के साथ एंजॉय करती दिखाई जाती है और शंकर दोनों को रोमांस करता देख रहा था। अब अगले सीन में शंकर दुकान पर था, तभी लड़का वहीं से गुजरने वाला था तो शंकर बिंदिया को कॉल करता है दुकान पर आने के लिए। वो यूं कि शंकर चाहता है कि बिंदिया उस शहरी बाबू को देख ले। लड़का वहां आता है पर उसे जो चाहिए होता है वो शंकर की दुकान पर नहीं होता है। तो शंकर कहता है कुछ देर बाद मैं वो सामान मैं ला दूंगा। शंकर कहता है आप रुक सकते हैं, तो लड़का कहता है नहीं मैं कुछ देर बाद आता हूँ, और वो वहां से चला जाता है। कुछ देर बाद बिंदिया शंकर के पास आती है। अब शंकर बिंदिया पर बरसने लगता है क्योंकि शंकर शहरी लड़के को दिखाना चाहता था। रात में शंकर बिंदिया के लिए बिकनी लाया था तो शंकर बिंदिया को वही दिखा रहा था, जिसे देखकर बिंदिया भी खुश हो जाती है। अब बिंदिया शंकर को तरकीब बताता है जिससे शहरी बाबू को घर लाया जा सके। अब वो क्या तरकीब है ये आपको आगे पता चलेगा। अगले सीन में हम देखते हैं कि शंकर दुकान पर बैठा शहरी लड़के का इंतजार कर रहा था। काफी देर तक लड़का नहीं आता है तो शंकर परेशान हो जाता है। वहीं दूसरी ओर बिंदिया भी शहरी बाबू का इंतजार घर पर कर रही थी, लेकिन शंकर उसे कॉल ही नहीं करता है। तो बिंदिया खुद से शंकर को कॉल करती है। अब शंकर कहता है इतनी बेचैनी क्यों हो रही है, कभी खुद से भी मिटा लिया करो। बिंदिया सुनकर नाराज हो जाती है। अब शंकर बिंदिया से कहता है, मैं घर आ रहा हूँ। अब शंकर घर जाने वाला ही था कि शहर वाला लड़का उधर से आ रहा था। अब शंकर के दिमाग में एक खुराफाती आइडिया आता है। अब शंकर अपना साइकिल लड़के के बाइक में ठोक देता है, जिससे शंकर नीचे गिर जाता है। अब शंकर का आइडिया सक्सेस हो गया था। अब लड़का शंकर को उसके घर ले जाता है, क्योंकि शंकर कमर पर चोट लगने का बहाना कर रहा था। घर पहुंचने पर बिंदिया शंकर का कपड़ा हटाकर शरीर को धो रहा था। वही लड़का भी बगल में था, तो लड़का बिंदिया को घूरे जा रहा था, क्योंकि बिंदिया खुद लड़के को ऐसा करने के लिए मजबूर कर रही थी। वहीं शंकर भी समझ जाता है। अब बिंदिया शंकर को साफ कर बेड पर बैठा देता है, तो लड़का अब वहां से जाना चाहता है, क्योंकि वो भी काफी गंदा हो गया था। तो शंकर लड़के से कहता है, क्या बात करती हो, अगर तुम वहां नहीं होते तो हम सड़क पर ही पड़े होते, अब तुम्हें खाना खाकर ही जाना पड़ेगा। अब बिंदिया लड़के का शर्ट उतारकर उसके शरीर को भी साफ करने लगती है। अब धीरे धीरे लड़के के दिमाग में भी हलचल होने लगती है। बिंदिया भी अपने लटके झटकों से लड़के को अपनी ओर आकर्षित करती है। कुछ देर बाद सभी खाना खा रहे होते हैं। शंकर बिंदिया की ओर देखकर मुस्कुराने लगता है। अब शंकर सोने का बहाना बनाता है, फिर वह सो जाता है। वही बिंदिया लड़के के करीब जाती है, जहां दोनों एक दूसरे के लिए तड़प रहे होते हैं। अब दोनों अपना कार्यक्रम स्टार्ट करते हैं। वहीं शंकर भी दोनों को रोमांस करता देख रहा था। वहीं दोनों रोमांस कर रहे थे, तभी शंकर से रहा नहीं जाता, तो वो भी दोनों के साथ शुरू हो जाता है। अब इसी सीन के साथ सीरीज यहीं पर एंड हो जाती है। इसी तरह की लेटेस्ट सीरीज की स्टोरी के लिए अब हमारे चैनल Fantasy4U को subscribe करें।